हेलो गाइस, जो spice money है उससे कैसे पेट्रोल करते हैं, जो ए पी ए एस है उससे सिस्टम के कैसे पेट्रोल करते हैं, वो सारी जानकारी मैं आपको बताऊंगा कि spice money के अंदर आप कौन कौन सी सुविधा उपलब्ध हैं और spice money से आप क्या क्या कर सकते हो। spice money के अंदर बहुत सारी सुविधाएं हैं, जैसे कि आपकी डिजिटल पैन कार्ड बना सकते हो और भी बहुत सारी सुविधाएं, डी टी एच रिचार्ज या भी बहुत सारी सुविधाएं, कोई भी bill payment कर सकते हो, कोई भी कनेक्शन bill payment या कोई भी सिलेंडर बुक या बहुत सारी सुविधाएं इसके अंदर हैं। जिससे को आप बता दूं कि सबसे पहले आप उनको spice money के लिए आपको कोई distributor से आईडी लेने की आवश्यकता नहीं है, आप खुद apply कर सकते हो। distributor की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी आपको, खुद आपके डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंट डालकर आप खुद apply कर सकते हो। इसके बाद में आपको दो से तीन दिन का वेट करना पड़ेगा। दो से तीन दिन वेट करने के बाद आपकी आईडी अप्रूवल हो जाएगी और आपके आईडी पासवर्ड मोबाइल पर आ जाएंगे। तो ठीक है, इस, इसी तरीके से मैंने भी आईडी को एक्टिवेट कराया है। तो अभी देखते हैं मेरी आईडी कैसी है, ठीक है ना। तो देखिए मैं आपको सारा क्लियर बता दूंगा इस वीडियो में। तो ये spice money, ठीक है ना। तो आपको तो दोस्तों मैं लॉगिन करता हूँ फटाफट से। तो ये लॉगिन होने के लिए ओटीपी मांगता है और ओटीपी आएगा और ओटीपी इंटर करने के बाद ये ओटीपी इंटर हो गया और लॉगिन हो गई, ठीक है ना। कुछ ही समय में ये लॉगिन हो चुका है। तो मैं आपको बता दूं इसमें आपको किस तरीके से आपको आईडी एक्टिवेट करना है। तो आप आईडी सबसे पहले आपको जाना है spice money ऐप को डाउनलोड कर लेना है। spice money ऐप को डाउनलोड करने के बाद आपको आधार कार्ड, पैन कार्ड, जो डॉक्यूमेंट्स और आपकी एक वीडियो रिकॉर्डिंग जो भी आपकी सिम की और उसको अपलोड कर देना है। जब भी पूरा प्रोसेस और आपका जो भी डिटेल्स है वो मांगे फिल कर देना। फिल करने के बाद आपको दो से तीन दिन का वेट करना पड़ेगा। दो से तीन दिन बाद आपके मोबाइल नंबर पे या ईमेल पे आईडी और पासवर्ड दोनों आ जाएंगे और आप इसके बाद लॉगिन कर लेना, ठीक है ना दोस्तों। तो इसमें आपको बहुत सारी सुविधाएं मिलेंगी देखने को। मोबाइल पर मोबाइल रिचार्ज कर सकते हो, spice money BC money transfer कर सकते हो, बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हो, ईपीएस नकद निकाल सकते हो, पेट्रोल कर सकते हो, ठीक है ना। कैश कलेक्शन की सुविधा भी मिलेगी आपको, जहाँ इस mini statement देखने को भी मिलेगा और spice money का जो एटीएम है आप उससे भी सुविधा मिलेगी। तो आपको बहुत सारे फीचर्स यहाँ मिलते हैं मिलते हैं दोस्तों। इसके मैं आपको बताता हूँ कि बिना स्किप किए पूरा वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, आपको समझ में आ जाएगा, आपको है जानकारी बहुत काम आएगी, ठीक है ना दोस्तों। इसलिए आपको mini statement देखना है या बैलेंस इंक्वायरी करना है, वो ठीक इसी तरह से यहाँ से आप नकद निकासी कर सकते हो और बैलेंस इंक्वायरी आप यहाँ से कर सकते हो। जो सी आपकी डिवाइस है वो डिवाइस कनेक्ट कर लेना है, यहाँ से मंत्रा की है, मोरपो की है या अन्य कोई कंपनी की है तो आपको उसी हिसाब से आपकी डिवाइस को कनेक्ट कर लेना, ठीक है ना। डिवाइस को आप यहाँ से कनेक्ट कर सकते हो। डिवाइस कनेक्ट करने के बाद फिर आपको कोई सी भी बैंक सेलेक्ट कर सकते हो। बैंक सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ आधार नंबर टाइप करना है। आधार नंबर टाइप करने के बाद यहाँ से आपको आधार नंबर टाइप कर देना है। और आधार नंबर टाइप करने के बाद यहाँ आपको कोई मोबाइल नंबर, आपका जो मोबाइल नंबर है कस्टमर कस्टमर का है वो कस्टमर का नहीं, आपका ही मोबाइल नंबर टाइप करना है। यहाँ पर आपको एल परमिशन दे देना। परमिशन दे देने के बाद आपको यहाँ स्क्रीन पर कर देना। इसके बाद आपको जो डिवाइस की लाइट है वो जल जाएगी। लाइट जलने के बाद आपको फिंगर कस्टमर का फिंगर लगवा सकते हो। फिंगर से आप बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हो, मिनी स्टेटमेंट देख सकते हो, पैसा निकाल सकते हो, पैसा जमा कर सकते हो, सारी बैंकों का बैलेंस भी चेक कर सकते हो। किसी भी बैंक का आप यहाँ से ट्रांसफ़र कर सकते हो और पेट्रोल कर सकते हो। ये सारी सुविधाएं आपको उपलब्ध मिल उपलब्ध हैं। Thank you for watching video. अगर गाइस आपको वीडियो पसंद आए हो तो एक लाइक कर देना और शेयर भी करना। और अगर अगर हमारे चैनल पर आप अभी तक नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।